देश भर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रचंड सुनामी के बीच भाजपा ने हिमाचल में जीत के तमाम रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए हैं। जनता ने छप्पर फाड़ समर्थन देते हुए एक बार फिर से प्रदेश की सभी चारों लोकसभा सीटें पीएम मोदी के झोली में डाल दी हैं। रिकॉर्ड तोड़ जीत दर्ज करते हुए BJP ने लगातार दूसरी बार क्लीन स्वीप किया है। कांगड़ा से किशन कपूर, शिमला से सुरेश कश्यप, मंडी से फिर रामस्वरूप शर्मा और हमीरपुर से लगातार चौथी बार अनुराग ठाकुर ने जीत दर्ज की है। आम चुनाव में मोदी मैजिक का आलम यह रहा कि करीब चार लाख सतहत्तर हजार छह सौ तेईस मतों के अंदर से कांगड़ा से प्रत्याशी किशन कपूर ने अब तक की सबसे बड़ी रिकॉर्ड जीत दर्ज की है। किशन कपूर को सात लाख पच्चीस हजार दो सौ अठारह जबकि हारे प्रत्याशी पवन काजल को दो लाख सैतालीस हजार पांच सौ पिचानवे वोट मिले हैं। मंडी से रामस्वरूप शर्मा को छह लाख सैतालीस हजार एक सौ नवासी मत और उनके प्रतिद्वंदी आश्रय शर्मा को दो लाख इकतालीस हजार सात सौ तीस वोट मिले हैं। आपको बता दें तो वहीं प्रतिद्वंदी कांग्रेस के रामलाल ठाकुर को दो लाख तिरासी हजार एक सौ बीस वोट मिले हैं। शिमला से सुरेश कश्यप को छह लाख छह हजार एक सौ तिरासी मत मिले, जबकि धनी राम शांडिल को दो लाख अठहत्तर हजार छह सौ अड़सठ मत मिले हैं। हिमाचल के इतिहास में देखा जाए तो अब तक की चारों संसदीय सीटों पर यह सबसे बड़ी जीत है। BJP को प्रचंड जीत मिली है। हिमाचल की चारों सीटों पर BJP ने यह कामयाबी हासिल की है। हमीरपुर से अनुराग ठाकुर ने जीत पर कब्जा जमाया है और इस तरह से कांग्रेस पार्टी को बड़े अंतर से मात इन BJP प्रत्याशियों के द्वारा दी गई है। की बात करें तो चारों सीटों पर BJP का कब्जा।